Welcome to Oxford Junior English Translation by Professor R.K. Sinha course. We will solve 201 Hindi to English translation exercises in this course. If you want to solve all exercises, then contact 9051 378712. इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियो के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए करते हैं Oxford Junior English Translation exercise 139 of 201 translate into English. अब ये जो एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज में हम लोग क्लॉज का इस्तेमाल करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं, फिर मैं एक्सप्लेनेशन बताऊंगा। वह कहाँ रहती है यह पता है। Where she lives is known. तुम क्या करते हो यह मुझे पता है। What you do is known to me. वह कब लौटेगी यह अनिश्चित है। When she will return is uncertain. वह कब मरा यह पता नहीं है। When he died is not known. ठीक है। रीता कब नाचेगी यह तय नहीं है। When Rita will dance is not decided. वे लोग कहाँ गए यह एक रहस्य है। Where they went is a mystery. ठीक है। राम पटना क्यों गया यह एक रहस्य है। Why Ram went to Patna is a mystery. वह क्यों हंस रहा था यह एक रहस्य है। Why he was laughing is a mystery. वह क्या सोचता है यह मुझे पता है। What he thinks is known to me.
पृथ्वी गोल है यह सबको पता है। That the earth is round is known to all. आगे देखिए, राम क्या सोचता है यह मुझे पता है। What Ram thinks is known to me. Ram ईमानदार है यह स्पष्ट है। That Ram is honest is clear. तुम एक चोर हो यह सबको पता है। That you are a thief is known to all. आइए वोकैबुलरी देखते हैं। Oxford Junior English Translation exercise 139 of 201। Vocabulary पता है is known, अनिश्चित अनसर्टेन इनडेफिनिट, मरना टू डाई, तय नहीं है is not decided, रहस्य मिस्ट्री, सोचना टू थिंक, मुझे पता है is known to me, goal round, स्पष्ट क्लियर, चोर थीफ। ठीक है, यहाँ पर हम लोग क्लॉजेस बनाए हैं, क्लॉज उपवाक्य। ठीक है, नोट्स लिख लीजिए। क्लॉज वाक्य का एक भाग होता है। क्लॉज के पास अपना सब्जेक्ट और वर्ब होता है, परंतु यह एक कंप्लीट मीनिंग नहीं दे पाता है जो एक सेंटेंस देता है। Where she lives is not is not known एक सेंटेंस है जिसमें वेयर she lives एक क्लॉज है जो सब्जेक्ट के रूप में आया है। हम यहाँ ऐसे वाक्यों के अनुवाद पर विचार करेंगे जिनमें क्लॉज एक सब्जेक्ट के रूप में प्रयुक्त है। कुछ सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स देखिए। वह क्या करती है यह मालूम नहीं है। What she does is not known. What she does isn't known. वह क्यों इंतजार करती है यह एक रहस्य है। Why she waits is a mystery. तुम कहाँ रहते हो यह मुझे पता है। Where you live is known to me. Ram कहाँ गया यह एक रहस्य है। Where Ram went is a mystery. मेरा भाई कब आएगा यह अनिश्चित है। When my brother will come is uncertain. वह जो कहता है वह सही है। What he says is right.
ऐसे वाक्यों में यह के पहले आने वाला उपवाक्य वाक्य का असली सब्जेक्ट होता है। ऐसे वाक्यों के अनुवाद में यह की अंग्रेजी लुप्त हो जाती है। यह भी ध्यान रखें कि उपवाक्य का अनुवाद प्रश्नवाचक शब्द से शुरू होने के बावजूद असर्टिव सेंटेंस के पैटर्न पर ही बनता है। प्रश्नवाचक शब्द से शुरू नहीं होने पर दैट से क्लॉज को शुरू करना आवश्यक हो जाता है। जैसे राम गरीब है यह पता है, that Ram is poor is known. पृथ्वी गोल है यह सबको पता है, that the earth is round is known to all. वह निर्दोष है यह एक तथ्य है, that he is innocent is a fact. Ram ईमानदार है यह स्पष्ट है, that Ram is honest is clear. ठीक है।